एरवाई एरवाई। चलो चलो कहानी सुनने चले। सब तैयार? हाँ। एक दो तीन।
Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि रॉय ने अपनी दादी की पायल पहन रखी है, लेकिन इस रहस्य को छुपाए रखना रॉय की कल्पना से कहीं अधिक कठिन है। वो खुद को अपराधी महसूस करता है। रॉय इस झंझट में कैसे फंसा और इससे बाहर कैसे निकलेगा, चलिए जानते हैं। कहानी का शीर्षक है रॉय और पायल का रहस्य। Original story Roy's noisy secret by Pratham Books. कहानी लिखी है Yamini Vijayan, चित्रांकन Anjali Kamat, हिंदी में अनुवाद Sandhya, कहानी का वाचन Asawari Doshi. दोपहर जोरदार हवा चल रही थी। रॉय अपनी अचम्मा के पायल पहनकर देख रहा था। कुत्ते वास्को को छोड़कर घर पर और कोई भी नहीं था। पायल अम्मा की खड़खड़ाती हुई अलमारी के अंदर एक लकड़ी के डिब्बे में रखी हुई थी। उसमें से बगीचे सी खुशबू आ रही थी। इससे रॉय को छींक आ गई। हाची! छन छन छन। रॉय को पता था कि उसे अपने माता-पिता के कमरे में नहीं जाना चाहिए और अपनी अचम्मा के पायलों में तो हरगिज नहीं घूमना चाहिए, पर वो खुद को रोक नहीं पाया। अचम्मा कभी भी अपने पायल नहीं उतारती थी, यहाँ तक कि सोते समय भी नहीं। छन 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 छन। रॉय शीशे की तरफ भागा। छन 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 छन। वो हवा में उछल पड़ा। रॉय ने शॉल लपेटा और गलियारे में इधर उधर टहलने लगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे अचम्मा तब करती थी जब उन्हें सोने में परेशानी होती थी। छन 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 छन। तभी दरवाजे पर घंटी बजी। कौन हो सकता है? दरवाजा खोलो रॉय, मैं भीग गई हूं। रॉय हक्का बक्का रह गया। अम्मा इतनी जल्दी तो नहीं आने वाली थी। जब रॉय ने पायल निकालने की कोशिश की तो सिर्फ एक ही निकल पाई।
ओहो! उसने जल्दी से पायल को अलमारी में रखा और तुरंत दरवाज़ा खोलने के लिए भागा। दूसरी पायल अब भी उसके पैर में थी। मैं छाता भूल गई थी, अम्मा ने आह भरी। रॉय उनके पास धीरे धीरे चलता इस बात का ध्यान रखते हुए कि एक बार भी छन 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 ना हो। आखिरी बार जब वो अपने माता पिता के कमरे में घुसा था तो उसने गलती से एक फूलदान तोड़ दिया था। आगे से कभी भी जब हम ना हो तो हमारे कमरे में मत जाना, उन्होंने चेताया था। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। कोई भी नहीं जान सकता था कि वो कैसा महसूस कर रहा था। पायल के रहस्य को छुपाए रखना आसान नहीं था। तुम घर पर निक्कर पहनकर क्यों नहीं रहते रॉय? इस मौसम में पैंट आसानी से नहीं सूखते, अच्चन ने कहा। मच्छर, अच्छा। स्कूल में उसके दोस्तों ने उसे उत्सुकता से देखा। अय्या, बारिश में मोजे कौन पहनता है? पानी में कूदते हुए रेशमा हंस पड़ी। ये मोजे रूस से है, रॉय ने झूठ बोला। क्या तुमने वो आवाज़ सुनी? एक शाम कुर्सी से उठते हुए अचाचन ने पूछा। कैसी आवाज़? मैंने तो कुछ नहीं सुना, रॉय चिल्लाया। छन छन की आवाज़, अचाचन फुसफुसाए। मैंने आ, मैंने मेंढकों की आवाज़ सुनी पर छन छन की नहीं। रॉय को बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि उसे अपने दादाजी से झूठ बोलना पसंद नहीं था। हफ़्ते भर बाद रॉय इस रहस्य को छुपाते छुपाते थक गया था। झूठ ने उसे परेशान कर दिया था। लेकिन अगर उसने अपने माता पिता को सच बता दिया तो मुसीबत में ना पड़ जाए। अम्मा का गुस्सा कोई मज़ाक नहीं। अच्चन को बिल्कुल पसंद नहीं कि कोई नियम तोड़े। रॉय ने पायल निकालने की हर संभव कोशिश की, पर पायल थी कि निकलने का नाम ही नहीं ले रही थी। उस हफ़्ते रॉय ने अम्मा को अच्चन से कहते हुए सुना, मुझे अम्मा की एक पायल नहीं मिल रही, मैंने हर जगह देख लिया। क्या सिर्फ़ एक नहीं मिल रही? बहुत अजीब बात है। कहाँ जा सकती है? मुझे सावधानी से रखनी चाहिए थी। वो रोने लगी। अम्मा परेशान थी। रॉय को बहुत बुरा लग रहा था। उसने गहरी सांस ली और उनके कमरे में गया। वास्को भी उसके पीछे हो लिया। मुझे माफ़ करना अम्मा, रॉय ने अपनी पैंट ऊपर चढ़ाते हुए कहा। रॉय, ये तुम्हारे पास कैसे? अच्चन ने गुस्से में पूछा। जब अच्चन गुस्से में होते हैं तो उनके कान लाल हो जाते हैं और मूछें फड़कने लगती है। रॉय की इच्छा हुई कि वो कहीं गायब हो जाए।
ऐसा नहीं है, मुझे पता है कि ये मेरे पास नहीं होना चाहिए, मैं। कोई बात नहीं, पर तुम्हें हम में से किसी से पूछ लेना चाहिए था, अम्मा ने कहा। फिर अम्मा ने कुछ घुमाया और खींच से पायल खुल गई। अम्मा ने रॉय का हाथ अपने हाथों में लेते हुए प्यार से कहा, अगली बार से पूछ लेना। उस रात रॉय अचम्मा को याद करता रहा। उनकी जिंदा दिल हंसी, उनके कोमल हाथ जिसमें लाखों आड़ी तिरछी रेखाएं थी, जिस तरह से वो बाहर का नजारा देखते हुए खिड़की के पास बैठती थी, क्या वो कभी उन्हें भूल पाएगा? अगली सुबह अच्चन के कान लाल नहीं थे, उनकी मूछें फड़क ही रही थी, लेकिन सिर्फ इसलिए क्योंकि वो अचाचन के नाखून काटते हुए गुनगुना रहे थे। रॉय पढ़ाई करने का नाटक कर रहा था। वो नहीं चाहता था कि कोई भी कल के बारे में बात करे। छन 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 छन। और उन्होंने नहीं की। वाह! लेकिन घर के चारों ओर छन छन की आवाज सुनकर अपनी मुस्कुराहट को छिपाना आसान नहीं था, क्योंकि अब अचम्मा की एक पायल अम्मा के पैर में थी और दूसरी रॉय के। तो कैसी लगी यह प्यारी सी कहानी? और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर।
आ, कहानी खत्म, मुझे और एक सुननी है, उसके बाद और एक। अच्छा अच्छा, आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ www.booksthatspeak.com पर।